हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बल्लू योगी परोल पे छूटे हो आजाद नहीं हुए याद रखना जिर्ज आप डरिये मत हो अपनी आजादी का नाजायच वादा नहीं उठाएंगे 37 गारियों चोड़ी करके बेची थी तुम्हें शहर से अगर एक भी कार गायब होई तो फिर कभी बाहर नहीं आ पाओगे विविक? हम? टेंशन है क्या कोई? स्ट्रेस में लग रहे हूँ? स्ट्रेस तो बहुत सारी होते हैं लाइफ में लेकिन उस्ट्रेस से बाहर निगलने का तरीका अगर गलत होना लाइफ और स्ट्रेस्फुल हो जाती है सिर्फ दो बल की खुशी के लिए इन्जान कभी-कभी जिन्दीगी भर की आफ़त पाल लेता है इतने फिलोसिफिकल क्यों हो रहे हो साफसब बताओ ना बात क्या है आउच आउच ये मेरे हस्बन विवहक कैसे वा ये सब मैं और विववहक पाटी से घर लोट रहे थे फिर अचानक से एक बाएक आई और पिर आउच अबे पागण है क्या? पागट आये से? स्टुपड! समझ में नहीं आरी है मैं क्या बोल रहा हूँ? निकल! भाट रिकल! महार निकल? अरे कौन? अरे कौन हो? तो उन लोगों ने लूट पाट की कोई कौशेश नहीं की? कौन थे बोलो? कुछ आइडिया आको? सर उन में से एक ने हेलमेट पेना था और एक का चेरा ठका हूँ था बाइक कौन से थी? बाइक का नंबर देख पाई हां? अच्छा आप ने कहा कि आप किसी पार्टी से आ रहे थी? किसकी पार्टी थी? विवेक के बास की? बास का नाम? बासकर गुपता, वो विंशॉर कंपनी के मैनेजर है और विवेक के सूपरवाइजर थी और जिस घर में पार्टी थी? वो घर कहां पे रहा? मॉडल टाउन आते रहना तुम लोग? या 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 शॉर संबल के जाना प्लीज अरे, don't worry, मैं हूँ समालने के लिए सर, गाड़ी में ये मोबेल मिला है ये फोन विवेक हा? लॉकर, इसका पासफ़ड के है? मुझे नहीं पता सर, बान सिगद सर, या दूर दूर तक सिसे चवे मिलने के कोई चांसे नही है और अगर विवेक अपने बॉस के घर से आ रहा था तो शायद वो बाईकर्स उसे वहीं से फॉलो कर रहे होंगे और कातिलों ने लूट पाट कामे के कुप को अशिश ने की और विवेक की बीवी को सही सलामत छोड़ दिये कातिल विवेक का कतल करने के रादे से आय थे यह तो लग रहा है पर आईविटमस के इस तरह जिन्दा छोड़ देना अटपटा नहीं लग रहा है I mean क्या कातिलों को जरा भी खाफ नहीं था कि विवेक की बीवी उन्हें पैचान सकती है या बाइक का नमबर नोट कर सकती है सर विक्टिम की विंड पाइप और फूड पाइप बुरी तरह से काटी गई है चाकु इतनी सफाई से चलाया गया कि विक्टिम के अंदा इस्पॉट डेथ हो गई होगी कि विवेक के साथ जो हुआ बहुत बुरा हुआ लेकिन काम किसी के लिए नहीं रुकता तपन, विवेक के सारे क्लायंट्स अब तुम संभालोगे आकाश को अपने साथ रखो विवेक के क्लायंट्स की सारी डिटेल्स आकाश के पास है जी सर आकाश, अब से तुम तपन को रिपोर्ट करोगे अब हीज यर बॉस जी सर इस्क्यूज में सर तुम्हारे और मेरे रिलेशन के बार में पुलिस को सारा सभी पता चल गया ना तुम्हें सच में किसी को भी मूध इखाने लाइक में रह जाओंगी हम दोनोर के लिए बेटा रहेगा कि तुम मुझे कॉली मत करो अप तरुन मेरी बात सुनो पहले हा तरुन नहीं सर कोई ओकेशन नहीं था बस एक कैश्वल सा गे टोगेधर था जो विवेक और उसकी वाइफ डिनर प्यागे थे विवेक की मौश से किसको फादा हुआ होगा हमारा तो नुकसान ही हुआ है सर मतला? एक efficient supervisor खो दिया हमें कंपनी को सबसे ज़्यादा business पहीला के देता था इस साल हमारी कंपनी का turnover हेर गुणा बढ़ गया है कंपनी के 40% से भी ज़्यादा clients विवेक लेकर आया थैंक यू सर्व गड़ जाब Now I would like to see के अगले साल विवेक से भी ज़्यादा clients कौन लेकर आता है Mr. Bhaskar क्या आपके office में कोई ऐसा है जिसका विवेक से कभी कोई जगडा हुआ या विवेक को नापसंद करता Sir विवेक एक बहुत ही सुल्जावा इंसान था उसके साथ और उसके आसपास काम करने वाले सभी उससे बहुत खोश रहते थे मैं मैं पिछली एक साल से विवेक सर कोशेश्ट कर रहा था फिर तो विवेक के दोस्त और दुश्मन सबको अच्छे से जानते होगे तु Sir ऑफिस है यहाँ सब कुलीक्स होते हैं दोस्तिया दुश्मन नहीं होते हैं दुश्मन ना से लेकर ने कमपिटेटर था होते हैं तुम और विवेक एक ही पोस्त पर थे तो कमपिटेशन तो रहता होगा और एक दूसरे से आगे नेकलने के कोशिश भी होती होगी हाँ sir पर हेल्दी कमपिटेशन था sir इसी से इंसान की ग्रोध होती है जो कि तुमारी हुई तपन क्योंकि विवेक के जाने के बाद उसके सारे क्लाइंट तुमें मिल गए राइट? राइट मैम तपन को फाइदा तो हुआ है तो तुम यह क्या रहे हो कि विवेक के मुर्डर के पीछे तपन का हात है नहीं मैं मैं ऐसा नहीं कह रहा sir मुझे नहीं लगता कि विवेक के मुर्डर का कनेक्शन उसकी प्रफेशनल लाइफ से जुड़ा होगा तो क्या परसनल लाइफ से जोड़ा? आप तो विवेक की परसनल लाइफ के बार में काफी कुछ चानते होंगे विवेक का अपनी वाइफ के साथ रिलेशन कैसा था? I mean, दोनों में से किसी का कोई अफेर? नहीं सर, मुझे इसा नहीं लगता विवेक की तुमारी पास के जाचा दाता हूं The number you have called is currently not reachable आ एक टामात उर में équिर के रिलेशन To more you T कर दो Greek देखो, हर जगे के कुछ राज होते हैं, चाहे वो घर हो या कमपनी वो राज खुल जाए, तो नुकसान सबका हो सकता है अध्यान वूद राज जेगिदम, कर्पताज बूपलजार वग्छुन, वमास्त वचोख विनाश्यारकां नमामि विगनेश्वर पादबंगजम, शे रामचंत कृपल भजमन अरुब भूबेधारण, नमकंदू, लूचन कन्यमुकर, कन्या पुदा कन्यारुन, कंदर वग साथ लो देन अच्छा रहे है बस पंडी जी पूजा ही करते रहो तो नोकरी तो होती नहीं तुमसे कुकर की तीन सीटीया लगने पर गैस बन कर देना कम से कम इतना तो कर सकते हो ना मैं काम पे जा रही हूँ काम कुछ नहीं तो मैंने भासकर के घर से लेगा क्राइम सिंग ता जितने भी सिसिटीवे फुटेजर सभी को खंगाले बंजारा क्रॉसिंग के पास लगे सिसिटीवे फुटेज में एक बाइक स्पोट हुई है यह विवेक की कार है और यह वो बाइक है जो इसे फॉलो कर रही है यही फुटेज मैंने विवे की वाइक श्वेता को भी दिखाई हाँ मैम गेख यही थी वो बाइक और यह दोनों वही हैं लेकिन यह फुटेज बिल्कुल क्लियर नहीं है ना तो बाइक का नमबर ना तरह आ रहा है पर ना ही बाइक सवार की शकल हूँ लेकिन फिर भी सर्श्वेता काफी दावे के साथ क्या रही है कि यही वो किलर है और सब विवे का फून अनलॉक हो गया है मैंने चेक भी किया है विवेक एक प्रथा नाम की औरत के साथ काफी टाच में था दोनों के बीच में ओपन मैसेजिंग हो दे थी और सब मेसेज को पढ़के लग रहा है कि इन दोनों के बीच में अफैर था कौन है ये प्रथा? सब विवेक की कलिक तरुन की वाईफ है मेसेजिंग प्रोफाइल पे तरुन के साथ प्रथा की फोटो भी है इस लेहा से तरुन और विवेक की वीवी श्वेता इन दोनों का मोटी स्ट्रॉंग लगता लेकिं साथ हैरान करने वाली बात ये है कि विवेक की वीवी श्वेता और तरुन भी कौन पर काफी टच में थे विवेक की वीवी का अफियर नजर आ रहा है और दूसरी तरफ विवेक की वीवी श्वेता और तरुन का अपस पर फोन भे टच में होना ये खिच्डी कुछ समझ में नहीं आ रही है और से एक तरफ ये बाइकर अगे लगता है ये बाइकर्स स्वारी किलर्स हों गये जो तरुन ये श्वेता से कनेक्टेड हो सकने हैं इन दोनों की बैगरॉंड अच्छे तरह से खंगा लो और तरुन की बीबी से मेरो देखो अब वो क्या बोलती है ओके सब अब एक अब आधार लगाओ कुड़ी आर दार लागा ने मगखन के तरह कटना चाहिए अवर्गा तर मेरे और विवेक के भी जैसा कोई रिष्टा नहीं है, जैसा आपको लग रहा है एडम, ये मबाइल फॉन विवेक का है, आपकी विवेक के साथ जो भी बातचीत होती तिना, वो सारे मेसेज़े इसमे हैं, कुछ पढ़के सुनाओ आप, आपकी यादास ताजा हो जाएगी विवेक लिखता है, रथा, तुम मेगनेट हो, तुम्हें देखता हूँ, तो बस ऐसा लगता है कि तुम्हारे पास आजाओ, आगे आप लिखती है, ओ विवेक, हमारी अगली मुलाकात कब होगी, और आगे पढ़ो, यतना काफी है सर, मैं एक शादिश होदा औरत हूँ, मैं अपने पती को कोई दोका नहीं दे रहे थी तो क्या पती पतनी दोनों ने मिलकर विवेक को ट्रैप किया था? सर, ये कैसी बाते कर रहे हैं आप? हमारा विवेक के मर्डर से कुछ लेना देना नहीं है लेना देना है या नहीं वो तो हम पता लगा लेंगे लेकिन एक बात याद रखना अगर मुझे पता चला कि आप को जानती थी और चुप रही तो बाद में बोलने का मौका नहीं मिलेगा सर, आपको जो करना है आप करिए लेकिन मैंने कुछ नहीं किया वहु हु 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 ओ बोल्लो जी योगी भईया अज जी भर की करलो या शी मताओ किसके साद मुनाओंगे दिवाली अकड, बकड, बंबे, भू, असी, नंबे, पूरे साव जाज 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 यहाँ हाँ हाँ अराम जाज एक जम बने हाँ योगी भाया, see you later. अब लेटर बत्तरा अराम से लेख. तुमको बड़ी परशानी हो रही है? जबू? तेरे नाम क्या है? चंदा. अदे नी में जान दिना, सुना. तुझ मेरा नाम बता है क्या? नाम भी पता, काम भी पता है. चोर एना तु? गाड़ी, चोर. अज तुझे क्या लगता है? कि ते याना चोर नहीं, पुलिस वाले आएंगे हो? पुलिस वाले जी आते हैं इदर. पर मज़े करके चले जाते हैं साले. और पैसी भी नहीं जित्ते कमीने. कौन आया था पता ना? बात करने का अलग से चार्ज लगे. तो तो बड़ी लालची लड़की है. तरौन, बुलिस ने तुम्हारी बीवी से पूछ ताच की. उन्हें शक्तो नहीं हो रहा है? सर, उने शक्तो है. पर पथा नो नो ने कुछ बताया नहीं. सर, लेकी ने श्वायता है. सरी, विवेक की बीवी बहुत परेशान कर रही है, सर. इसको हैंडल करना मुश्की लो रहा है, मैं क्या? तो हैंडल करो. हमरे रास पोलिस को मालूम नहीं पढ़ने चाहिए. विवेक की परसनल और प्रफेशनल लाइफ के कई ऐसे रास थे जो उसके मर्डर की वज़े नजर आ रहे थे. और उन दो बाइकर्स को पोलिस सुपारी किलर भी मान रही थी. लेकिन उनकी तलाश का कुल जरिया नजर नहीं आ रहा था. लेकिन विवेक मर्डर केस, अब एक और मर्डर केस से जुड़ने वाला था. सर्थ! सट? सुच इस तरह से विवेक का मर्डर हुआ था, एक मेना पहले ठीक उसी तरह से सुपेला में भी एक मुर्डर हुआ था इस मुर्डर की मुर्डर सुप्रेंडी भी सेम थी विक्टिम का गला स्लेट किया गया था और विवेक की तरह इसकी लाश में गाड़ी के पास ही मिले थी था कौन ये बंदा? सिननागेश इसकिलाफ स्ट्रॉंग केस है दो-दो आइविटनेसिस है जिन्होंने उसे मुर्डर करते हुए देखा है सर इसलिए तो आपके पास आये हैं आप ही कोई रास्ता दिखलागी सर खरीद ने गवाओं को उसके लिए पैसे लगेंगे अजमानत के लिए एकलाग अलग से सर रखम थोड़ी कम हो जाती तो मौल भाव करना है तो सब्सेमणी दोगली छोड़ गे आप नाराज मत हो नागेश जी पैसों का इंतराम हो जाएगा बस आप किसी भी तरह से मेरे भाई को छोड़वा दीजे समझो बज गया अब कल तक एडवांज भेज दीजे तो तुम्हें लगता है किस वकील नागेश और विवेक के मुर्डर का आपस में कोई कनेक्शन हो सकता है सर कम सर कम कातिल तो सेम ही हो सकता है क्या फिर दो अलग अलग लोगों ने एक ही बंदे को सुपारी दियो तो फिर सुपेला पुले से पूछते किस वकील नागेश के मुर्डर की कहानी के है मी जी पासना पता चला लड़की का जाने दीजिये न अपनी ही बेटी का मामला है आप कुछ करोगे तो हमारी ही बेहिजती होगी वकील को सलाद होगी तुम नाम बोलो बिरजू रसाली में रहता है पैर की जूती को सर पर बांदना चाहती है तुमारी बेटी लिसंस कार दिये तुमने सर नागेश रक्तरा का बाववली था कानून को भी जानता था और गैर कानूनी काम करने वालों को भी इसके बाद हम उसके घर पहुंचे साप मेरे पती का कातिल घर पर ही है इसलीने मरवाया है मेरे पती को खा गई है अपने बाब को ये ताकि इसका और इसके आशिक बिर्जू का रास्ता साफ हो जाए बिर्जू कहुन है और कहा हुआ मिलेगा इस बिर्जू के पास नागेश को मानने का अमाटिक तो है और यह विवेक को क्यो मारेगा इस बिर्जू को कोई हिस्ट्री नहीं सर ऐसा तो कुछ नहीं है विर्जु का विवेक से क्या तालुक हो सकता है तरुम तुम मुझसे इस तरह से पल्ला नहीं जढ़ सकते तुम्हें अंदाजा नहीं है कि मेरी क्या हालत है इस समय शोयता हम सिर्फ मज़े के लिए मिलते थे मैंने कोई ठेका नहीं ले रखा तुम्हारा प्लीज मुझे फोन करना बंद करो अच्छा अब भाग रहे हो तुम देखो तरुम अकर मुझे इस तरह से वोट करते रहना तो तो मैं तुम्हें फसाद हो की समझे तो तुम मुझे ब्लैक्मिल कर रही हो हाफ कर रही हो ब्लैक्मिल हलो हलो यह विवेक है हमें लगता इसका मदर आपके पती से कनेक्टर है क्या आप इन में से किसी को जानती है नहीं मैं इन में से किसी को नहीं जानती नहीं मैं भी नहीं जानती आप इन में से किसी को जानती है नहीं मैं इन में से किसी को नहीं जानती बस बस अच्छा सुनो स्कूल से पुष्प को लेते हुए जाना ठीक है और पुरे टाइम पूजा पार्ट में मत लगे रहना मुझे दो फेशियल करने हैं, टाइम लगेगा तो घर में जाके चावल चड़ा देना ठीक है? ठीक है दीदी, इतना प्रेशर ठीक है? दीदी, मैं एक लिड़ गरम पानी लेकर आती हूँ क्या देख रहे था? कुछ इंपस ऐसे? इस शर्माई है मत, बोलिये ना अच्छी लगी मापको बहुत तो उस बुड़िया को इस घर से बहा निकाल के फैक दो और मुझे यह अपनी साथ रख लिए क्या? क्या बोल रही तुम? सही तो बोल रही हूँ क्या हुआ? कुछ नहीं दीदी साहब फिसल रह थे मैंनो इने समाल लिया सब विक्टिम का नाम संजीव सिना है और यह इनके फादर है सही इस केस में भी सेम पैटन मालूम होता है विवेक और नागेश की तरह यह देखी और सही यहा पास ही में इधर बाइक के टायर के निशान है मतलब नागेश और विवेक की तरह कि Sanjeev अभी गला काटकर माटव किया गया है कर शी दूस मनी सार अच्छा बाला लड़का था मेरा बेटा संजीप अभी अभी उसकी टील इंडस्टी में उसकी नोग भी लगी ते स्टील इंडस्टी जी सार तीन कतल हुए और यह तीनों कतल उसवक्त हुए जिस वक्त विक्टिम्ज अपनी-अपनी कार में थि मॉडस अपरेड़ी सेम है लेकिन इन तीनों मॉड़र्स का आपस में क्या कनेक्शन हो सकता है से एक कनेक्शन है स्टील इंडस्ट्री का विवेक शर्मा और संजीव पांडे ये दोरों स्टील इंडस्ट्री से जुड़े हुए थे लेकिन नागेश सिसाहू ने भी नागेश के बारे में एक इंफिर्मेशन निका दी ये नागेश दो साल पहले स्टील इंडस्ट्री में लीगल एडवाईजर था तो मतलब कातिल जो भी है, वो स्टील इंडस्री थे जोड़े लोगों का अपना टार्गेट बना रहा है, हो सकता है वो अपने अगले टार्गेट की तलाश में हो, वो लड़का बिर्जू, उसका किछ पता चला, जिसे नागेश ने सब के सामने दलील किया था, जी नहीं सर, साहू बता रहे थे कि नागेश की मॉर्डर के बाद से ये बिर्जू हवा हो गया, बिर्जू नागेश मॉर्डर केस का प्राइम सिस्पेक्ट था, लेकिन पुलिस नागेश विवेक और संजीव के कातल को एक ही मान रही थी, पर बिर्जू का विवेक और संजीव से ना को के सभी हिस्ट्री शीटर्स को उठा कर अंदर कर दिया लेकिन इतना सब करने के बावजूद ये हत्याएं थम नहीं रही थी सईसादमी का नाम देबा शीश या पासी में एक छोटा सा ढाबा चलाता इसके मॉर्डर की मॉर्डर सप्रेंडी सेम ही लग रही है बाकी जितने भी कतल हुए वो सब के सब आपर क्लास के थे और कतल तब हुए जब वो लोग कार में थे लेकिन ये एक छोटे से डाबे का आदमी इसके कतल का उन तीनों कतल से वाके को कनेक्शन है यहां में गुमराख करने के कुछ आल है सक किलर का माइंड समझ में नहीं आ रहा है समझना पड़ेगा एक के बाद एक एक चौथा कतल अब दर्जू अभी तक हमारे हाथ ने लगा अब क्या करेंगे योगी भीया मडर केस पर फस गए तो बहुत लंबा जाएंगे तुम पर रजान होतो हमने सोच लिए है क्या करना है सर्फ अपने खब्रियों से पता चला है कि विवेक की मौत की एक हफते पहले विवेक और उर तपन के वीच में काफी गर्माग्न भी Fest Burns लिएकिन यह बात हमें स्टाफ में से किसी ने री बताई है और नहीं Boss बास करने जागडे की WeSea पाते चली यह सर् यह विवेक की परफॉमस तपन की परफॉमस की जादा बैस था पिछले दो साल से विवेक को Best Performer of the Year का आवर्ड भी मिल रहा था तर मतलब बेस्ट के जाने के बाद जो बचा वही बेस्ट उठा इस नपन को सर मेरा विवेक के मढडर से कोई लिना देना नहीं है तेख सीधी तरह बोल दे वाना उंगले नहीं पूरा हाठ टेडा करूंगा सर थी मुझे उससे जलन सर बड़ी मुश्किल से मैं अपना टार्गेट पुरा करता था सर और भी वेक तर हर वार टार्गेट का डेवल सेल करके एक अपनी को देता था हम दोनों सेम लेवल के थे सर लेकिन सेलरी, सर सेलरी उसको जादा मिलती थी इंसेंटिव, सर वो भी उसको जादा मिलता था और ओफिस से सभी लोगों की वहाँ वाही भी उसे ही मिलती थी तैंक यू सर, गड़ जाब इसले सुपारी दे दी उसकी पटा जी उसको रास्ते से सर मैंने उसको नहीं मरवाया है अच्छा सर सर मैंने किसे को नहीं मरवाया है सर सर सुने सर विवेक अपनी मौत का जिमेदार खुद है सर क्या सर सर मैं अंडर परफॉर्म करता था विवेक से लेकिन मैं उसकी तरह कलिक की बीवियो पर गंदी नजर नहीं डालता था सर तरुन की बीवियो की बात कर रहे नहीं सर, आकाश और उसकी बीवियो की आकाश सर, विवेक का असिश्टन सर उसके बारे में विवेक ने कुछ कहा था सर जिससे आकाश अगुर वोला हो गया जुबान संभाल के वेवेक सर मेरी बीवी को लेकर दुबारा ऐसी बात कही तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा आकाश, रिलाक्स अगर तुम्हें बज़न नहीं आया तो मैं इस बारे में दुबारा बात नहीं करो लेकिन घर पर आराम से जाके सोचना देख अगर ये कहानी तुने अभी भी पकाई है न तो याद रख लो इसी कमरे में तुझे रोस्ट करोंगा सर मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ सर आप चाहे तो आकाश से कन्फरंट कर सकते हैं सर क्यों लाएं आप लग मुझे यहाँ पर तौर्चे रो रहा हूं मैं यहाँ तापन नहीं सब बता दिया आप जूट बोलने का कोई फाइदा नहीं बोलो, क्या हुआ था तुमारे और विवेक के बीच में सेल्स की जॉब ना बहुत स्ट्रेसफुल होती है ना क्लाइंट कुछ रहता है, ना गर में बीवी कुछ रहती है सब को कंप्लेंट्स है क्यों? जी सर, शादी के कुछ साल के बाद ऐसा तो आम है गर्स ओफ रुटीन यहनो, मुझे समझ में नहीं आता जब इंसान रोज एक ही सबजी खागागे बोर हो जाता है तो इक ही पार्टनर से बोर कैसे नहीं होगा है लिए सर, आप पार्टनर्स को थोड़ीने सबजी की तरह बदल सकते है बदल सकते है कभी-कभी हम करते है मैं बासकर सर, तरुन हम लोग एक दूसरे के पार्टनर्स के साथ यदो रिलाक्स, अकाश इफ यू वांट, यू जोई नहीं है सर वो सर विवेक सर मुझे वाइप स्वापिं के लिए बोल रहा थी वाइप स्वापिंग? जी में पापना और विवेक ने हमें जब बताया क्या वसाच है? जय सर लेकिन सर हमने हमने जो भी क्या वह आपसी सहमिति से किया किसी तीसरे को क्या परल्ल मों सकती थी? सर सबका कुछ-ना-कुछ स्ट्रेस-बस्टर होता है यह हमारा स्ट्रेसबस्टर है जी और हमें कोई क्राइम नहीं किया आप अपने घर की चार दिवारी के अंदर क्या करते हैं उससे हमारा कोई सरोकार नहीं पर जब कोई क्राइम होता है न तो निजी बात नहीं रह जाती वाइफ स्वैपिंग, पत्नियों की अदला बदली, इजददार और अमीर कहे जाने वाले लोगों के बीच मनुरंजन के नाम पर खेले जाने वाले इस खेलने क्या इतना घातक रूप ले लिया था क्या श्वेता और तरुन के बीच बढ़ रही नजदीकियां विवेक की मौत का कारण बनी थी या फिर तपन और विवेक की बीच की दुश्मनी विवेक की मौत की जिम्मेदार थी या फिर विवेक की हद्या के पीछे कोई और ही मकसद था लेहाजा पुलिस ने दर्जू को धून निकालने में कोई कसर नहीं छोड़ी और आखिर कार उसको पकड़ लिया गया बोल बोल तुने तीनों मर्डर्स क्यों की अपने पार्टर का नाम बोल साब मैंने कोई मर्डर नहीं किया साब अच्छा तब बिल में के छुपा बैठा था साब मैं डरगिया था साब अर्चना से प्यार करता था और उसके पापा नागेश ने मुझे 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 फसाने की धंकी दे थी यार और जान में मैंने जान को चुना साब और मैं भाग गया यासा है तुने जान को चुना साले तुने जान लेना चुना। पहले नागेश, फिर बिबेक और उसके बाद संजीए। बोल, बोल तुने तीनों मडरस क्यों की। बोल, अपने पार्टन का नाम बोल साथ, जिन जिन का नाम आप ले रहे हो साथ, मैंने नाम तक नी सुने। मेरा कसूर सरी पेतना है साथ, मैं दूसरी जात का हूँ, इसलिए आप लोग मुझे पजा रहे हो साथ देख, सीधी तरह बोल ते, वन ना सड़ेगा यहां पर बोल, मारे पार्टन का ना बोल, सार बोल, बोल, सार बोल, आज से अब कुछ दिन पहले जब हम उसके पास गय थे तो उसने हमें यह बताया था बता शहर में जो कांड हो रहे हैं कौन कर रहा है कौन कर रहा है? अरे वाई, पुलिस वाला, मेरा राइगुलर कस्टमर है लेकिन साब उसने हमें यह नहीं मताया कि यह पुलिस वाला कौन है अरे नहीं साब, हमें मरना है कि आप लोगों पई हातों से साब, एक तम सच में गया साब, वो धंदे वाले का नाम और अड्रेस बोल साब, साब, साब एक मिनिट साब, आपसे कुछ जरूरी बात करनी है पूरे इलाके में शेह नहीं बनी गुमती है मेरे सामने भीगी बिली बन जाती साब, थोड़ा तो रहम कर दो हम पर एक बार मेरी बात सुन लो तू मद बोल, उसे भेज, उसे बात करोगा चल जा साब, एक बार मेरी बात सुन लो साब, चंदा का नंबर बन गए उस कपिम बता रहा है कि वो गोवा गई है तो यह नहीं पता कि वो गोवा में कहा है तो यह योगी और बलू, हमें गोड़ी तो नहीं दे रहे हमें चंदा के जरीए किसी पुलिस वाले के चकर में जा रहे है मुझे नहीं लगता सर क्योंकि जब चौथा मुड़र हुआ था तो यह योगी और बलू हमारी कस्टरडी में थे अगर यह दोनों सच बोलने है तो फिर यह जाना जरूरी है कि वह कौन सा पुलिस वाला है कुरे सारे मोडर कर रहा है संब, मसला यह है कि अगर यह सच है तो हमें एक पुलिस वाले पे आख्छन लेना होगा कोई मसला नहीं कानून की नजर में सब बराबर है चाहे वो पुलिस वाला हो या आम आदम लेकिन पहले ये कन्फरम करना जरूरी है कि इन सारे कतल के पीछे क्या वाकिक हो पुलिस वाला है दास अरे रुको रुको चावी दो हमको गाड़ी हम लेख जाएगे एक तरफ किसी पुलिस वाले को इन मर्डर्स में सस्पेक्ट समझा जा रहा था और वहीं इस बार पांचवी हत्या खुद एक सीनियर पुलिस आफिसर आनंद कुमार की हुई थी और इस हत्या के बाद पुलिस हेड़कोर्टर तक खेल गया था सर हमें इन्फरमेशन मिली है ये जो भी है हमारे डपार्टमेंट से ही है तुम उन दो गुंडों की बात का यकेन कर रहे हो फिर भी अगर थोड़ी दिर के लिए तुमारी बात मान भी लेते हैं तो मुझे ये बताओ कि ऐसा कौन सा पुलिस वाला होगा जो ऐसा करेगा या ऐसा करवाएगा अब यकीन से कुछ भी कहना मुश्किल है लेकिन जितने भी मुअडर्डर्ज हुए हैं उनके तार आपस में जोडने ही रहे आई थिंग कि ये कोई पुलिस रबार्टमन को चैलेंग करना है तुम मुझे ये बताओ तुम करना क्या चाते है स्टार्डर्ज अधार्ज श्रडर्ज विए पांचो क्राइम सीन के डंड़ निगाल के स्टडी की मेरे हाथ में एक नंबर लगाया है जो इन पांचो क्राइम सीन पर मवजूद था किसका नंबर है कि अजÅ पांचो चाहँ है कि अ झा सवांचो क्रा déjà चार्डर्णी तुम मुझे बतादी कई तुम करना क्या क्या है कि पांचो कि जक उतुम का थासवं मुझे बता futur खुछाए लीजे बहुत खुशी का मुखा है क्या बात है? मेरे पती की नौकरी दुबारा लग गई है इज़ी बाते बदाई हो अरे साफ, आप लोग लीजे बात है क्या बात है अपने गिरफतारी खुशी में बिठाई बात रही हो तो? मेरे गिरफतारी? यह क्या बोल रहा हो? 44547685 यह नूबर तुम्हारा हाँ, यह नूबर तो मेरा है पर मेरे पती इस्तमाल करते है पती इस्तमाल करते? हाँ, मेरे पती, Mukun कुमार जी मुकun, जास्पंशन रद हो के तुमारा? जी वो अनन सर के साथ हाथसा होने के पहले में मेरा सॉस्पंशन दद कर दिया था चलने आप लोग अलत इद्जाम नगा रहे हो मच्वर, कोई सुबूत है यह बहुत सुबूत है, और एक गवा भी है गवा? हाँ, गवा, चंदा जी साप, आपका ही आदमी है जो मर्डर करता है तुझे कैसे पता चंदा? मैंने उसके कपड़े में काई बार खुन के धबे देखे थे और एक बार उसके पास चाकू भी देखा थे यह मा सोचना कर तो पोलिस वाला है तो हम रहम करें लिए अब तो बोलेगा यह हम शुरू हो जाए तुमने हाथ दोए अरे क्या कर रहा यह? बेचा हे राम यह क्या लाके रख दिया? यह मासा हारी खाना हमने तो शाका हारी खाना मंगाया था ना? मैंने कितनी बार बोला आपसे किसी शाका हारी ओटल में लेके जलो देवाशीस ने मांस हमारी टेवल पर रखकर हमारा धर्म रस्ट करने की कोशिश की थी इसलिए हमने उसे मौत की नियुज सुला दिया हे! पागल हो गया? पागल हो गये तुम! हाँ? कैसी बाइक चलता है? सब आप और तो ने अपने सीनियर अनंद कुमार को कुमारा था? उन्हों ने ते तुमारी सस्पेंशन रत की थी? कमीना था हो उसी की वज़ेसे तो ये सारे कांड हुए उसकी जाद के लोग हमसे जुपकर परणाम करते हैं लेकिन वो इस पोलिस टेशन में हमारा सीनियर बन बैटा था बहुत होकुम चलाता था हमपर डेपार्टमेंट के अलाव और घर की भी काम हमसे करवाता था उसके टॉर्चर से तंग आकर हमने उसे वहाँ पहुचा दिया जहां पर वो रहने के लाहिक है क्या बेगाडा था कारवालों ने तेरा एक दिन बाइक से मैं अपनी पद्नी रादिगा से साथ जा रहा था एक कारवाले ने ठोक दिया गल्ती उसकी थी चोट हमें लगे थी लेकिन वो और हम पर रॉप जाड रहा था उसकी पहुच बहुत उपर तक थी उसमें डेपार्टमेंट में हमारी शिकायत कर दी और मिन डेपार्टमेंट ने क्या किया भीना सज्जाने सोच्य संघे मुझेही ชस्पेंट कर दी थी तरह साथफी कौन था तरह पार्टन्र कौन था हमारे दूर का रिष्टेदार है बरजेश वो भी हमारी तरह जाती के वज़े से बहुत परेशान हुआ है इसलिए वो हमारा साथ दे रहा था उसे यकीन था कि हम कभी पकड़े नहीं जाएंगे अपनी जाती या धर्म के प्रती लगाव रखना कोई गलत बात नहीं है मुकंद के अपराद ने उन पांचों पेड़ितों की पत्नियों की जिन्दगी को तबाह कर दिया था और सबसे बड़ी चोड़ तो मुकंद ने अपनी पत्नी राधिका को पहुँचाई थी राधिका को अब तक यकीन ही नहीं हो पारा है कि उसके पती ने पांच लोगों की हत्या की है आज राधिका की जिंदगी मानो एक मजधार में आकर खड़ी है एक हत्यारे की पत्नी होने का दाग उस पर लगा है और वो अच्छी तरह से जानती है कि उसकी और उसकी बच्ची के आने वाली जिंदगी पर इसका कितना गहरा असर होगा अब मैं अनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ फिर मलाकात होगी Crime Patrol सतर्क के Black Headlines अध्याय में एक और नए केस के साथ और याद रखें Crime और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क है सतर्क रहें, सुरक्षित रहें जै है